सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वह Reliance Power लिमिटेड, जिसे आप RPower के नाम से भी जानते हो। NSE BSE listed company और स्टॉक के अंदर आज आपको फिर से दो दिन से लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। ढाई परसेंट के आसपास स्टॉक जो अभी आज फिर से आपको टूटते नजर आ रहा है। वहीं आप देखोगे स्टॉक आपको अपने बावन वीक हाई से लगभग आप देखोगे फोर्टी परसेंट की बिग डिस्काउंट पर देखने को मिल रहा है। अगर बात करें इसके बावन वीक हाई की तो पच्चीस रुपये बावन वीक हाई है जो इसने पिछले साल लगाया था। वहीं आप देखोगे भाई अगर बात करें इसके एक साल में रिटर्न की तो साढ़े सोलह परसेंट के नेगेटिव स्टॉक ने रिटर्न दिए हैं। तो कुछ टाइम से आप देखोगे स्टॉक ने एक बावन वीक लो बनाया था जो कि नौ रुपये के आसपास का था। वहाँ से आप देखोगे I think अट्ठाईस मार्च से फिर उनतीस मार्च से स्टॉक में नॉन स्टॉप तेज़ी बनी थी और वहाँ से शेयर आप देखोगे ऊपर में तेरह रुपये प्लस निकला। तेरह रुपये प्लस निकलने के बाद आप देखोगे भाई स्टॉक के अंदर अब नॉन स्टॉप करेक्शन हमें देखने को मिल रही है दो दिन से। तो ये जो गिरावट हो रही है एक्चुअली में इस गिरावट के पीछे रीज़न क्या है पहले भी आपको बता चुके हैं, इस वीडियो में बताएंगे। और आज के कल के क्या लेवल्स रहेंगे, कल यानी कि उन्नीस तारीख को स्टॉक के अंदर क्या कैसे मूवमेंट्स बन सकते हैं। आप देखोगे दो दिन से ये पुल बैक जो आया है कहीं ये बड़ी गिरावट का तो रूप नहीं लेने वाला है। तो आपको डिटेल में बताया जाएगा, बिना स्किप के वीडियो को एंड तक वॉच करना। यहाँ पर आप देखोगे भी जैसा कि आप देख सकते हो जो वॉल्यूम लगी है आज के दिन एनएससी बीएसई दोनों के अंदर 46.6 मिलियन यानी कि चार करोड़ छियासठ लाख की ज़बरदस्त वॉल्यूम, साढ़े चार करोड़ प्लस स्टॉक में वॉल्यूम लगी है। वहीं आप देखोगे बड़ी बड़ी डीले देखने को मिले, चलिए वो डीले भी आपको दिखाते हैं। और उससे पहले आप देखोगे भी मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो छियालीस सौ इकतीस करोड़ पर आ चुका है। ये भी हमें जो है डिक्रीज होते हुए नजर आ रहा है जैसे जैसे ये हमें शेयर प्राइस टूटेगा वैसे वैसे। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक में जो तेज़ी बनना स्टार्ट हुई थी लगभग 28 मार्च को ये शेयर जो है अभी नौ रुपये के भाव पर था, ठीक है। वहाँ से आप देखोगे स्टॉक में कितनी बड़ी करेक्शन हमें देखने को, सॉरी तेज़ी देखने को मिली है। ऊपर में शेयर जो है अभी साढ़े तेरह रुपये के भाव तक हमें जाते हुए नजर आया था लगभग। तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेज़ी भी बनी है, ऐसी बात नहीं है। बट ये तेज़ी के बाद जो ऊपर से थोड़ी बहुत करेक्शन देखने को मिल रही है, इस करेक्शन का जो रीज़न है वो आपका क्लियर करेंगे। पहले आप देखोगे इसके R S I M F I, R S I की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे भी आर एस आई इसकी सिक्सटी सिक्स पर है, ठीक है। आर एस आई आप देखोगे दो दो दिन से जो अभी टूट रही है, अच्छी बात है अगर ये डाउन आएगी तो। एम एफ आई ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हाई हो चुकी थी, ये आपको पहले भी बोल दिया था कि R S I M F I के लेवल जैसे जैसे हाई होते हुए नजर आ रहे हैं ना, तो स्टॉक उसी प्रकार से टूटते हुए नजर आ सकता है। तो चलिए अभी देखते हैं सपोर्ट वगैरह क्या रहेंगे और यहाँ से और कितना स्टॉक टूट सकता है अगर टूटेगा तो। चलो फटाफट से देखते हैं चार्ट्स के ऊपर। तो यहाँ पर आप देखोगे RPower में जो गिरावट का सबसे बड़ा रीजन है यहाँ पर लगने वाले ऑर्डर्स। जी हाँ, स्टॉक के ऊपर जो अभी काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देखोगे मार्केट प्राइस पर जो सेल ऑर्डर लगे हुए हैं लगभग आपको तेरह लाख प्लस देखने को मिल रहे हैं। इसके अपोजिट आप देखोगे बाइंग के लिए जो ऑर्डर है लगभग चार लाख प्लस है। तो सेलिंग प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से आप देखोगे स्टॉक जो है आपको ये टूटते हुए नजर आ रही है। यहाँ पर आप देखोगे एक करोड़ प्लस आपको जो है अभी सेल ऑर्डर देखने को मिल रही हैं। इसके अपोजिट बाइंग की बात करें तो लगभग आपको छत्तीस हज़ार के, छत्तीस लाख के आसपास क्वांटिटी, तो एक करोड़ अड़तीस लाख तो सेलिंग है और सिर्फ और सिर्फ छत्तीस लाख बाइंग है। तो इसी वजह से आप देखोगे सेलिंग प्रेशर थोड़ा हाई है स्टॉक के ऊपर, जिसके चलते स्टॉक में गिरावट आ रही है। बट डिलीवरी जो उठी है आज के दिन आप देखोगे लगभग चालीस, साढ़े उनतालीस परसेंट डिलीवरी, डिलीवरी ठीक ठाक उठी है। इसके साथ साथ आप देखोगे डिलीवरेबल क्वांटिटी और ट्रेडेड क्वांटिटी, ट्रेडेड क्वांटिटी की बात करें तो तीन करोड़ सत्रह लाख के आसपास, और जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है लगभग एक करोड़ पच्चीस लाख के आसपास। तो डिलीवरी आप देखोगे भी ठीक ठाक उठ रही है, बट सेलिंग प्राइस थोड़ा हाई है, जिसके चलते स्टॉक आपको थोड़ा बहुत ऊपर से टूटते हुए नजर आ रहा है। तो नीचे में क्या रहेंगे सपोर्ट चल के, चलो देखते हैं चार्ट्स के ऊपर। अगर बात करें इसके अंदर होने वाली बल्क डील या फिर लार्ज डील की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी इसके अंदर बहुत ज़्यादा काफ़ी क्वांटिटी में जो है अभी आज के दिन फिर से हमें ये लार्ज डील होते हुए नजर आई है। टाइम आप देख सकते हो अभी, और यहाँ पर आप देखोगे प्राइस क्या है, और उन सबके साथ साथ आप देखोगे कितनी क्वांटिटी में हुई है, और एनएससी एक्सचेंज बीएसई एक्सचेंज कहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा तो एनएससी के अंदर हुई है। और यहाँ पर आप देख सकते हो अट्ठारह तारीख यानी आज के दिन काफ़ी ज़्यादा ये बल्क डीलें फिर से हमें होती हुई नजर आई है। तो साढ़े चार करोड़ के आसपास जो हमें देखने को मिले हैं, ठीक है, उसी की वजह से आप देखोगे इतनी ज़्यादा ये सेलिंग स्टॉक के ऊपर आई है। बाइंग ऐसा बात नहीं है अभी सभी सेलर्स हैं, बायर्स भी है स्टॉक के अंदर, लेकिन बायर्स कम है, सेलर्स ज़्यादा घुसे हुए हैं, जिसके चलते स्टॉक आपको जो अभी ऊपर के लेवल से टूटते नजर आ रहा है। बट नीचे में सपोर्ट वगैरह क्या रहेंगे, चलिए वो देख लेते हैं। जैसा कि आप देखोगे दो दिन से स्टॉक आपको जो है अभी टूटते हुए नजर आ रहा है। ऐसे में बात करें इसके सपोर्ट की, तो आपको पिछली वीडियो में सपोर्ट बताया था इसका ग्यारह रुपये नब्बे पैसे का। स्टॉक ऑलरेडी आपको जो है अभी बारह चालीस बारह पैंतीस इस भाव के ऊपर देखने को मिल रहा है, और ऊपर के लेवल से स्टॉक में ये करेक्शन हमें देखने को मिल रही है। तो ये जो गिरावट हो रही है यहाँ पर, ये आपको दो बड़े रीजन्स के कारण देखने को मिल रही है। एक तो आप देखोगे भी यहाँ से जो स्टॉक में तेज़ी बनी थी, ठीक है, इसलिए इन दो तीन दिनों में हमें जो है ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। और एक और चीज़ आप देखोगे स्टॉक आपको जो है अभी इस पर्टिकुलर रेंज में कंसोलिडेट करते नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर जो शेयर है ये आप देखो जिग जैग के फॉर्म में चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है इस शेयर के अंदर थोड़ा पेशेंस बनाकर चलना पड़ेगा। अगर ये स्टॉक नीचे में काटे किसको ग्यारह नब्बे को, तो स्टॉक को सेल कीजिए, अभी सीधे आपको बोल रही हैं, ठीक है, ज़्यादा लालच नहीं करना स्टॉक के अंदर। ग्यारह नब्बे को स्टॉक नीचे में काटे तो स्टॉक को सेल कीजिए, ठीक है। अगर इसके ऊपर में रहता तो स्टॉक में बैठे रहिए। फ्रेश बाइंग के लिए अगर बोले तो फ्रेश बाइंग आपको तब करनी है जब ये शेयर ऊपर में किस लेवल को काटेगा, तेरह रुपये पंद्रह पैसे को ब्रेक कर दें, उसके बाद स्टॉक में घुसिए। और नीचे में अगर आपने सपोर्ट आपने ले रखा है भाई ग्यारह रुपये नब्बे पैसे का, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इस सपोर्ट को अगर नीचे में काटेगा तो समझो स्टॉक फिर जो ना अभी एक बड़ी करेक्शन की तरफ अपना मुंह मोड़ सकता है, क्योंकि क्वार्टर फोर के नंबर्स फिर आने हैं, ठीक है। अगर इस लेवल को काटेगा तो क्वार्टर फोर के नंबर्स भी आने, क्योंकि क्वार्टर फोर से आपको पता है भी कैसे आ सकते हैं कंपनी के। पीछे भी आपने देखोगे क्वार्टर रिजल्ट्स कैसे आए, तो अब की बार भी वैसे ही आने वाले हैं। थोड़ा बहुत सुधार हो सकता है बट इतना ज़्यादा हम उम्मीद नहीं कर सकते। तो यहाँ से स्टॉक में जो ना अभी एक बिग फॉल बन सकता है अगर काटेगा ग्यारह नब्बे को। अगर इसके ऊपर में तेरह रुपये पच्चीस पैसे के ऊपर में काटते हैं तो यहाँ से स्टॉक में जो ना अभी तेजी के भी संकेत है। फिर ऊपर में ये शेयर जो ना अभी पंद्रह रुपये पंद्रह पैसे के जो लेवल है वो टच कर सकता है। ठीक है, तो इन लेवलों के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you for watching the video.